नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत आपका स्वागत करता हूं आपकी अपनी करंट अफेयर की जो क्लास है, यानी करंट अफेयर की पाठशाला वाली क्लास में, जिसमें हम आपको हर एग्जाम के जो दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होते हैं current affairs के साथ साथ static Gk उसको सॉल्व करवाते हैं। तो आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस तरीके से है, ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स दो हज़ार तेईस में किसे शीर्ष स्थान मिला है? तो ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहला रैंक भारत का है दो हज़ार तेईस में। फर्स्ट रैंक भारत का है, सेकेंड रैंक नाइजीरिया का है और थर्ड रैंक की बात करें तो वियतनाम है और फोर्थ रैंक पर यू एस ए है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भारत है। अब दोस्तों भारत में अगर क्रिप्टो की अगर हम बात करें तो क्रिप्टो पर अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो तीस परसेंट आपको टैक्स देना पड़ता है और अगर आप प्रॉफिट अर्न करते हैं तो उस प्रॉफिट का एक परसेंट आपको टी डी एस देना पड़ता है। प्रॉफिट का एक परसेंट टी डी एस ये गवर्नमेंट आपसे चार्ज लगाती है। क्रिप्टो की अगर हम बात करें तो क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग बहुत सारे कंट्री बैन करके रखे हुए हैं और दो हज़ार बाईस ये जो दोस्तों रैंक है ये दो हज़ार तेईस की रैंक है और दो हज़ार बाईस की रैंक की बात करें तो दो हज़ार बाईस में भारत की बात करें तो दो हज़ार बाईस में भारत कितने नंबर पे था? तो फर्स्ट नंबर पे वियतनाम था दो हज़ार बाईस में और जो सेकेंड रैंक की बात करें तो फिलीपींस था फिलीपींस था और थर्ड रैंक पे यूक्रेन था और फोर्थ नंबर पे भारत था। अब दोस्तों अब तेईस में भारत की पोजीशन क्या थी, जहां पे दो हज़ार बाईस में फोर्थ नंबर पे थी वो सीधे इम्प्रूवमेंट कितना आया, एक नंबर पे आ गया। तो आप इतने सारे फैक्ट को इस वीडियो के माध्यम से समझ गए होंगे। तो अब अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों कुछ इस तरीके से अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाला चौदहवां भारतीय स्थल कौन सा है? तो चौदहवां भारतीय स्थल की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है शांति निकेतन, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अब दोस्तों शांति निकेतन की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ एक में हुई थी।
उन्नीस सौ एक में स्थापना हुई थी और इसको स्थापना किसने की थी? तो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित जो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं, रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की स्थापना की थी। और ये जो दोस्तों पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले के शांति निकेतन है, यानी यह पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में स्थित है। अब दोस्तों इस यह एक प्रकार का वैदिक विश्वविद्यालय था। अब दोस्तों और काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर की अगर हम बात करें तो ये तेलंगाना में है, तेलंगाना में है। धोलावीर की बात करें तो यह कच्छ जिले में है और जयपुर राजस्थान की कैपिटल है। तो इतने सारे फैक्ट आपको समझ में आ गए होंगे। शांति निकेतन उन्नीस सौ एक में रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा स्थापित किया गया था। यह एक वैदिक विश्वविद्यालय है और ये पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रतिवर्ष विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है अठारह सितंबर को प्रतिवर्ष विश्व बांस दिवस मनाया जाता है। यह एक प्रकार का वैश्विक पहल है। बांसों को ग्रीन गोल्ड कहते हैं, बांस को ग्रीन गोल्ड कहते हैं। तो प्रतिवर्ष अठारह सितंबर को बांस दिवस मनाया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन तो आपके सामने कुछ इस तरीके से है। हाल ही में भारत में होने वाली पहली मोटो जीपी रेस के शीर्ष प्रायोजन अधिकार किसे मिले हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है इंडियन ऑयल। इंडियन ऑयल को मोटो जी रेस कराने का जो प्रायोजन अधिकार मिला है। मोटो जी रेस भारत में पहली बार हो रहा है, जो कि फर्स्ट टाइम इंडिया में हो रहा है, फर्स्ट टाइम इन इंडिया, और स्पॉन्सर्ड कंपनी है इंडियन ऑयल। और दोस्तों ये जो बाईस से चौबीस सितंबर तक ये रेस होगी और यह ग्रेटर नोएडा ग्रेटर नोएडा के बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में होगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, हाल ही में वित्तीय समावेश सेवाओं को बढ़ाने के लिए आई बी साथी पहल किसने लॉन्च की? तो इसका राइट आंसर है इंडियन बैंक। इसका राइट आंसर इंडियन बैंक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस तरीके से है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में contactless payment wearable ring O T G किसने लॉन्च की? तो इसका राइट आंसर है N P C I. N P C I की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है National Payment Corporation of India. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, हाल ही में किस आई I T के शोधकर्ताओं ने चाय फैक्ट्री के कचरे को फार्मा उत्पादन में बदल दिया? तो इसका जो राइट आंसर है I I T Guwahati. I I T Guwahati के जो शोधकर्ता हैं उन्होंने दवा और खाद्य उत्पादित किया है। चाय के जो कचड़े निकलते हैं उससे दवा और उत्पा, उत्पादित जो खाद्य प्रोडक्ट होते हैं उसका उत्पादन किया है। तो आई I T Guwahati के शोधकर्ताओं ने इस पर शोध किया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन तो कुछ इस तरीके से, हाल ही में स्पेनिश लीग ला लीग ने कहाँ फुटबॉल अकादमी स्थापित करने के लिए समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में फुटबॉल अकादमी स्थापित किया जाएगा ला लीग के द्वारा। उसके बाद अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही गिफ्ट डीड योजना, गिफ्ट डीड योजना का संबंध किससे है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D Uttar Pradesh. Uttar Pradesh की गवर्नमेंट के द्वारा जो कोर्ट में जमीन से संबंधित या प्रॉपर्टी से संबंधित केस होते हैं उसको कम करने के लिए गिफ्ट डीड योजना लाई है, जिसके तहत अगर कोई भी व्यक्ति जिसका ब्लड रिलेशन है यानी फैमिली है, फैमिली के लोग आपस में जमीन को गिफ्ट के गिफ्ट डीड यानी दान पत्र के द्वारा जो रजिस्ट्री कराते हैं तो उसमें उनको केवल पाँच हजार रुपये स्टैम्प ड्यूटी लगेगा, जो कि पहले ज़्यादा लगते तो उसको कम करके सिर्फ पाँच हजार कर दिया गया है। तो इससे ये होगा कि जो बहुत ज़्यादा कोर्ट केसों में जो होते थे जमीनी विवाद वो कम होंगे, उसको कम करने के लिए गिफ्ट डीड योजना लागू की गई है, जिसमें पाँच हजार रुपये केवल स्टैंप लगेगा और इस, यह उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, जिस हाल ही में किस राज्य सरकार ने सार्वजनिक सार्वजनिक परिवहन योजना L A C C M I को मंजूरी दे दी? तो सबसे पहले इसका जो अगर हम बात करें, L for location, location access accessible multi modal integration initiative योजना, location accessible multi modal initiative योजना, इसके तहत एक हज़ार बसें दस साल तक चलाई जाएंगी और इसका जो शुभारंभ है और उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट किया गया है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से इतने सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करने का जो तरीका है और आसानी से सीख गए होंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।